Hello friends, आज हम 10th class की एक पोएम करने जा रहे हैं, the tale of custard the dragon. ये फर्स्ट फ्लाइट बुक की पोएम है, written by ODGEN NASH. ODGEN NASH एक अमेरिकन पोइट हुए हैं। इन्होंने अनकन्वेंशनल राइम स्कीम में अपनी पोइट्री को लिखा है। एक डिफरेंट टाइप ऑफ वर्स इन्होंने क्रिएट किया है और द न्यूयॉर्क टाइम्स ने इनको कहा है, इनको डिक्लेयर किया है कि ये एक प्रोड्यूसर हैं ह्यूमरस पोइट्री के। ह्यूमरस पोइट्री क्या होती है? जिसमें हमें हंसी आए, जिसमें सटायर हो। और इस पोएम में भी ODGEN NASH ने एक हास्यास्पद बात बताई है, एक ह्यूमरस स्टोरी बताई है। इसका मेन मोटिव यही है कि कुछ व्यक्ति अपने आप को ऐसा महसूस कराते हैं कि we can do everything, we are courageous, we are brave, but जब उनकी ज़रूरत होती है, ज़रूरत के टाइम पे वो भाग जाते हैं। यानी कि वो होते कायर हैं, लेकिन अपने आप को दिखाने की कोशिश करते हैं कि वे कायर नहीं हैं। इस पोएम में यही बात बताई गई है। आइए चलते हैं पोएम की ओर। Belinda lived in a little white house with a little black kitten and a little grey mouse and a little yellow dog and a little red wagon and a realio trulio little pet dragon. इसमें बताया है कि there is a lady whose name is Belinda. एक महिला है, उसका नाम बेलिंडा है और वह एक वाइट हाउस में, अ लिटिल वाइट हाउस, छोटे से वाइट हाउस में रहती है। यानी कि उसके हाउस का कलर क्या है? वाइट है। With a little black kitten, किन के साथ रहती है? उसके कुछ पेट हैं, कुछ पालतू हैं, कुछ जानवरों को उसने पाला हुआ है। उनमें से क्या है? लिटिल ब्लैक किटन। किटन क्या होता है? बिल्ली का बच्चा। एक तो बिल्ली का बच्चा पाला हुआ है, and a little grey mouse, और एक ग्रे कलर का छोटा सा माउस है, चूहा है। And a little yellow dog, और एक येलो कलर का डॉग है। And a little red wagon, और ये सारे कहाँ रहते हैं? इनकी एक गाड़ी है, वैगन है, जिसका कलर कैसा है? रेड है। And a realio trulio little pet dragon, और सचमुच में ही यहाँ पर रियलियो ट्रूलियो केवल एक मैजिक इफेक्ट डालने के लिए इन वर्ड्स का प्रयोग किया है। वास्तव में वर्ड्स क्या हैं? रियल और ट्रूली, रियली और ट्रूली, कि वास्तव में उसने एक ड्रैगन भी रखा हुआ है। अब ड्रैगन को कौन पालता है?
ड्रैगन को कभी सुना है कि हमारे घर में एक पेट ड्रैगन है? पेट काउ सुना है, पेट डॉग सुना है, पेट कैट सुना है, लेकिन पेट ड्रैगन नहीं सुना होगा। तो इसमें बताया है कि Belinda is a lady and who lived in a little white house and she has four pets. चार पेट हैं उसके पास, एक तो ब्लैक किटन है, एक ग्रे माउस है, येलो डॉग है और एक, अ, पेट ड्रैगन है। और एक वाइट हाउस में वे रहते हैं। उनके पास इन जानवरों के लिए एक रेड कलर की वैगन है, गाड़ी है। तो इस प्रकार से हमने देखा कि बेलिंडा अपने पेट, अपने पालतू जानवरों के साथ वाइट कलर के हाउस में रहती है। अब उनके नाम क्या-क्या हैं? Now the name of the little black kitten was Ink. जो ब्लैक किटन है, ब्लैक कलर का जो छोटा सा बिल्ली का बच्चा है, उसका नाम क्या है? Ink. And the little grey mouse, mouse का कलर कैसा है? Grey. She called him Blink. She, she कौन? बेलिंडा। बेलिंडा उसको क्या कहती है? ब्लिंक। वही जो माउस है जिसका कलर ग्रे है उसका नाम है ब्लिंक, और जो लिटिल ब्लैक किटन है उसका नाम है Ink. And the little yellow dog was sharp as mustard. Mustard क्या होता है? मस्टर्ड इज अ फ्लावर, सरसों का फूल। सरसों को मस्टर्ड बोलते हैं, मस्टर्ड सीड, सरसों के बीज। तो mustard a yellow coloured flower, एक पीले रंग का फूल। और क्योंकि डॉग का कलर येलो था तो उसकी कंपैरिजन की गई है किसके साथ? मस्टर्ड के साथ, इसलिए उसका नाम भी क्या रख दिया? मस्टर्ड। और वह बहुत शार्प था। And but the dragon was a coward and she called him Custard. लेकिन जो ड्रैगन था वो बहुत ही कायर था, उसको सब लोग कायर कहते थे, जबकि सबसे ताकतवर वही था। डॉग, कैट, माउस, इन सबसे तो ताकतवर ही होगा ड्रैगन। तो ताकतवर वही था, लेकिन उसको सबके सब क्या बोलते थे? कावर्ड बोलते थे कि ये तो कायर है, और उसका नाम था कस्टर्ड। अब आपको पता चल गया कि जो ब्लैक कलर की किटन है उसका नाम इंक है, ग्रे, ग्रे कलर का माउस है उसका नाम ब्लिंक है, येलो डॉग है उसका नाम मस्टर्ड है, और ड्रैगन को जिसको कावर्ड कहते हैं, जिसको कायर कहते हैं, उसका नाम कस्टर्ड है। Custard the dragon had big sharp teeth. अब उसके बारे में बताया है, कस्टर्ड के फिजिकल अपीयरेंस को एक्सप्लेन किया है कि शारीरिक रूप से कैसा है। कस्टर्ड द ड्रैगन, जो ड्रैगन है जिसका नाम कस्टर्ड है, हैड बिग शार्प टीथ, उसके बड़े-बड़े शार्प टीथ हैं, बड़े-बड़े दांत हैं उसके, तीखे हैं, शार्प तीखे।
And spikes on top of him, और उसकी जो बॉडी है, बॉडी के टॉप पे क्या है? स्पाइक्स हैं। स्पाइक्स क्या होते हैं? नुकीले कांटे। तो उसकी बॉडी के ऊपर जो है एक ऐसे कांटे हैं जो क्या कर सकते हैं, जो किसी को चुभ सकते हैं, किसी को लग सकते हैं। तो स्पाइक्स हैं, नुकीले कांटे हैं। एंड स्केल्स अंडरनीथ, और उन कांटों के नीचे क्या है? स्केल्स हैं। स्केल्स क्या होते हैं? जो स्किन होती है वो खुरदरी हो, वो पपड़ी, उस पर ऐसा हो जैसे पपड़ी जम गई हो, जैसे कहीं पे मिट्टी किसी जानवर के ऊपर लग जाए तो वह जम जाती है, उसको बोलते हैं स्केल्स। तो इसकी बॉडी पे पहले स्केल्स थे और स्केल्स के ऊपर क्या थे? स्पाइक्स थे, नुकीले कांटों की तरह इसके ऊपर क्या खड़े थे? धारदार कांटे खड़े हुए थे। Mouth like a fireplace. Fireplace क्या होता है? जिसमें आग जलती है। ऐसा माना जाता है कि ड्रैगन के मुंह से फायर निकलती है, आग निकलती है। तो इसको क्या माना कि इसका मुंह जो है वो कैसा है? फायर प्लेस की तरह है। चिमनीज फॉर अ नोज, और उसके नाक के लिए क्या यूज किया? चिमनी। कि जैसे चिमनी से धुआं निकलता रहता है वैसे ही ड्रैगन के नाक से स्मोक निकलता रहता है। तो इसलिए क्या कहा कि उसका नोज की नोज किसके साथ कंपेयर किया है? चिमनी के साथ, और माउथ को फायर प्लेस के साथ। And really truly daggers daggers on his toes, जो उसके पंजे थे, जो उसके नाखून थे, टोज थे, वो उन पे क्या थे? वो ऐसा था मानो डैगर्स हों, खंजर हों, नाइफ नुकीले हों। तो आपको बता दिया कि जो ड्रैगन है उसके शार्प टीथ थे और उसकी स्किन के ऊपर स्पाइक्स थे, और स्पाइक्स के ठीक नीचे क्या थे? स्केल्स थे, पपड़ीदार उसकी त्वचा थी। मुंह को कंपेयर किया है फायर प्लेस से और नाक को कंपेयर किया है चिमनी से। और ये भी कहा है कि जो उसके पैर हैं, उनके जो पंजे हैं, उनके जो टोज हैं, वो ऐसे हैं मानो डैगर्स हों, खंजर ही हों। अब हमने ये पढ़ लिया। अब इसमें देखिए कुछ डिवाइसेस का यूज करते हैं पॉइंट, तो इसमें भी कुछ डिवाइसेस का यूज किया गया है। अब क्या-क्या डिवाइसेस यूज की गई हैं वो हम यहाँ पर देख लेते हैं। एक तो यहाँ पर देखिए आप mouth like a fireplace, जहाँ पे लाइक आ जाए, एज आ जाए, वहाँ पर आपको बताया हुआ है एक डिवाइस होती है जिसको बोलते हैं सिमली। तो यहाँ पर mouth like a fireplace, इसमें ये सिमली का यूज हुआ है। एक यहाँ पर यूज हुआ है शार्प एज मस्टर्ड।
कि एज और लाइक जहाँ पर आ जाए, क्योंकि यहाँ पर भी मस्टर्ड के साथ येलो डॉग की कंपैरिजन की गई है उसके कलर की, इसीलिए उसका नाम मस्टर्ड रखा हुआ है। तो एज है यहाँ पर, इस लाइन में भी क्या है, सिमिली का यूज हुआ है। इसके बाद चिमनी फॉर अ नोज, यानी कि नाक ही चिमनी है। यहाँ पर एज या लाइक के साथ कंपैरिजन नहीं किया है, लेकिन जहाँ पर कंपेयर किया हो लेकिन एज और लाइक ना हो, वहाँ पर मेटाफर होता है, रूपक अलंकार होता है। तो इस लाइन में चिमनी फॉर अ नोज में क्या है, मेटाफर है। तो इस प्रकार से इसमें एक और आप देखो, पेट ड्रैगन, पेट और ड्रैगन दोनों बिल्कुल विपरीत हैं। ड्रैगन पेट नहीं हो सकता, ड्रैगन को हम पेट नहीं बना सकते, पालतू नहीं बना सकते। और जहां पर दो अपोजिट वर्ड्स आ जाएं जो विपरीत अर्थ दें लेकिन उनको एक साथ प्रयोग किया हुआ हो, उसमें होता है ऑक्सीमोरॉन। तो यहां पर क्या है, ऑक्सीमोरॉन। जैसे आपको ऑक्सीमोरॉन का एक और एग्जांपल देख लीजिए, ओपन सीक्रेट, के सीक्रेट भी है और ओपन भी है, कि ड्रैगन भी है और पेट भी है, लेकिन ड्रैगन पेट नहीं हो सकता। इस प्रकार से हमने देखा कि बेलिंडा नाम की एक महिला है, उसके चार पेट हैं, चारों के नाम अलग-अलग हैं। ब्लैक किटन का नाम इंक है, ग्रे माउस का नाम ब्लिंक है, येलो डॉग का नाम मस्टर्ड है और एक कस्टर्ड है जिसको जो ड्रैगन है जिसको कावर्ड कहा जाता है। और ड्रैगन की क्या-क्या क्वालिटीज हैं वो भी हमने यहाँ पर देख ली। आइए अब हम आगे की ओर चलते हैं। हमें ये भी पता चल गया कि बेलिंडा के चार पेट हैं और ड्रैगन की फिजिकल अपीयरेंस के बारे में भी हमने जान लिया। अब जानते हैं कुछ दूसरे कैरेक्टर्स के बारे में, जैसे इंक, ब्लिंक, कस्टर्ड और बेलिंडा के बारे में। Belinda was as brave as a barrel full of bears and Ink and Blink chased lions down the stairs. कि बेलिंडा कितनी बहादुर थी, मतलब कि ड्रैगन को तो उन्होंने कावर्ड, कायर घोषित कर दिया कि ये तो कायर है, इसके बस का कुछ नहीं है। लेकिन बताया है कि बेलिंडा इतनी बहादुर थी जितना कि अब barrel full of bears. Bears क्या होते हैं? भालू। कि उसने जो कपड़े पहन रखे थे वो फरी क्लॉथ्स थे, क्योंकि भालू के शरीर पर फर होता है, कि वो फरी क्लॉथ्स थे। और यहाँ पर एक सटायर भी है कि वह बेयर्स की तरह मोटी ताजी थी, बड़ी मोटी थी, बड़ी फैट थी, तो उसको बहादुर माना गया है। बैरल तो वैसे ड्रम होता है, ड्रम, ड्रम किसी चीज़ का भरा होना, जैसे ऑयल बोला था कि कितने बैरल ऑयल चाहिए, लेकिन इसमें जो है बैरल्स मीन्स है अ ग्रुप ऑफ बेयर्स, के शी इज टू ब्रेव, कि वह बहुत बहादुर थी और इतनी बहादुर थी कि जैसे कि बेयर्स होते हैं, उनके साथ उसकी कंपैरिजन की गई है क्योंकि वह बहुत मोटी थी। She is fat in body, अपनी बॉडी में वह बहुत ज़्यादा <clears throat> मोटी थी। और आगे बताया गया कि इंक और ब्लिंक, इंक क्या है, लिटिल किटन है ब्लैक कलर की, और ब्लिंक एक माउस है ग्रे कलर का। उनको क्या बताया गया कि chased lions down the stairs, कि वे इतने बहादुर हैं कि अगर लॉयंस दिख जाए ना उनको, शेर दिख जाए तो उसको भगा देते हैं। सीढ़ियों तक भगाने का मतलब क्या है, अपने घर से बाहर निकाल देते हैं। सीढ़ियों से आदमी नीचे भागेगा कि घर से उनको भगा देते हैं, मतलब इतने बहादुर हैं कि अगर उनके सामने लॉयन आ जाए तो वो उसको फेस कर सकते हैं। एक लिटिल जो किटन है इंक और एक जो ग्रे कलर का माउस है ब्लिंक को इतना बहादुर बताया है। आगे मस्टर्ड जो डॉग है was as brave as a tiger in a rage. Rage क्या होता है, गुस्सा। कि मस्टर्ड तो इतना बहादुर है, इतना ब्रेव है जितना कि एक टाइगर अपने गुस्से में होता है। But Custard cried for a nice safe cage, लेकिन कस्टर्ड तो हमेशा क्राइड करता रहता है, चिल्लाता रहता है, किसके लिए, एक सेफ केज के लिए, कि मुझे एक पिंजरा दे दो रहने के लिए। तो यहाँ पर भी एक सटायर है कि जो कस्टर्ड है, जो ड्रैगन है, वो तो बहुत बहादुर होता है, उसको केज की क्या ज़रूरत है, उसको घर की क्या ज़रूरत है, छिपने की क्या ज़रूरत है। और ये इतने बहादुर नहीं होते, मस्टर्ड को बोलते हैं कि बहादुर है टाइगर की तरह है, इंक और ब्लिंक तो लॉयंस को भी भगा देते हैं, लेकिन इसको क्या कहा कि ये हमेशा चिल्लाता रहता था एक सेफ केज के लिए। Belinda tickled, she tickled him unmerciful. Tickled होता है गुदगुदी करना, छेड़ना, टीच। तो वह उसको अनमर्सीफुल, मर्सी क्या होता है, मर्सी दया। तो जैसे बच्चे कई बार फेल हो जाते हैं, उनको school college university mercy chance दे देती है, उनके ऊपर दया कर देती है, चलो एक बार और पेपर दे दो। तो अनमर्सीफुल क्या है, जिसमें दया ना हो, निर्दयता। तो बिलिंडा कस्टर्ड को टिकल्ड करती रहती थी, उसको अनप्लीजेंट वे में, अनमर्सीफुल तरीके से उसको गुदगुदी करती रहती थी, उसको छेड़ती रहती थी, उसको परेशान करती रहती थी। इंक ब्लिंक एंड मस्टर्ड, और जो इंक ब्लिंक और मस्टर्ड, इंक मतलब किटन, ब्लिंक माउस और मस्टर्ड जो डॉग है। They rudely called him Percival, वे उसको पर्सिवल कहते थे। अब पर्सिवल का मीनिंग क्या होता है? किंग आर्थर के दरबार में एक नाइट था, एक दरबारी था, K N I G H T, ये ऐसे होते हैं कि उनको उपाधि दे दी जाती थी, भाई किसको सर की उपाधि दे दी। जैसे भारत में गांधी जी को महात्मा की उपाधि दे दी गई थी, नेहरू जी को चाचा की उपाधि दे दी गई थी। तो ऐसे दरबार में किंग आर्थर के एक दरबारी था, उसको नाइट की उपाधि दी हुई थी, उसको परसिवल कहा गया। परसिवल क्यों कहा गया? वह अपनी बहादुरी के लिए फेमस था और जिस समय बहादुरी दिखाने का समय आया उस समय वह भाग गया, तो इसलिए उसको कायर कहा गया। तो परसिवल यहाँ पर यूज हुआ है कायरता के लिए। तो इंक, ब्लिंक और मस्टर्ड उसको र्यूडली पूछते थे, बड़ी क्रूरता से पूछते रहते थे उसको, और क्या कहते रहते थे उसको? परसिवल, कि तुम तो परसिवल हो। परसिवल मतलब कि जैसे किंग आर्थर के दरबार में जब अपनी बहादुरी दिखाने का समय आया तब वह दरबारी भाग गया, इसलिए उसको क्या बोला गया? परसिवल। कि तुम तो परसिवल की तरह, उसका नाम क्या था दरबारी का? परसिवल। कि तुम भी उसी की तरह कायर हो। They all sat laughing in the little red wagon. Red wagon उनकी जो गाड़ी थी, वे सारे उसमें बैठ करके हंसते रहते थे, एंजॉय करते रहते थे। At the really truly cowardly dragon, किसके ऊपर हंसते थे? At the really truly cowardly dragon, dragon को जिसको कायर कहा गया, कि वो कायर ड्रैगन के ऊपर हंसते रहते थे। और ड्रैगन का नाम क्या था? Custard. Belinda giggled till she shook the house. कई बार बच्चे ना बहुत ज़्यादा शोर करते हैं, उनके पेरेंट्स डांटते हैं, क्यों सारे घर को सिर पे उठा रखा है, क्यों सारे घर को हिला रखा है। तो यहाँ पर मतलब क्या है कि बिलिंडा गिगल्ड, बिलिंडा बहुत हंसती रहती थी। गिगल्ड हंसना, बहुत जोर से हंसना। और कब तक हंसती रहती थी? Till she shook the house, के जब तक वह पूरे घर को ना हिला दे, यानी कि पूरे घर में ना पता चल जाए कि बिलिंडा हंस रही है, पूरे घर को हिला करके रख देती थी। And Blink said wheek, which is a giggling for a mouse. Giggling for a mouse. और माउस जब हंसता है, चूहा जब हंसता है तो वो वीक, वीक की साउंड देता है। वीक क्या है? वो चूहे की हंसने की साउंड है। तो ब्लिंक वीक करता रहता था। Ink and Mustard rudely asked his age when Custard cried for a nice safe cage. जब, जब कस्टर्ड एक सेफ केज के बारे में बात करता था कि मुझे एक सेफ केज चाहिए, एक पिंजरा चाहिए, उस समय इंक और मस्टर्ड उसकी एज पूछते थे, तुम्हारी एज क्या हो गई है। ये यहाँ पर एक सटायर है, एक व्यंग्य है उसके ऊपर, एक ताना मार दिया है कस्टर्ड के ऊपर। कैसा ताना? कि तुम अब इतने छोटे नहीं रह गए हो कि तुम्हें केज की जरूरत पड़े, तुम्हें पिंजरा चाहिए। तुम्हारी एज क्या है? तुम अब काफ़ी बड़े हो गए हो, इसलिए तुम ये जो केज की बात करते रहते हो ये ठीक नहीं है। ये इसके ऊपर एक ताना मारा है उन्होंने। अब देखिए अगर हम इसमें डिवाइसेज की बात करें तो एक तो पहली लाइन में देखिए Belinda was as brave as, as brave as, as आ गया इसमें, एज और लाइक इसमें कंपैरिजन किया हुआ है। बिलिंडा के कितनी बहादुर है तो इसमें सिमिली है। और सिमिली और कहाँ पर है, थर्ड लाइन में देखिए Mustard was as brave as a tiger, Mustard को टाइगर की तरह बहादुर दिखाया गया है। तो यहाँ पर भी क्या है, यहाँ पर भी सिमिली का यूज हुआ है। तो इस लाइन में और इस लाइन में आप किसका यूज कहेंगे, इसमें सिमिली का यूज किया गया है। और एलिट्रेशन क्या होता है, जब किसी लाइन में आने वाले वर्ड्स के इनिशियल जो अल्फ़ाबेट है उसकी सेम साउंड हो, वो सेम साउंड दे। जैसे बिलिंडा वॉज एज ब्रेव, तो यहाँ ब ब्रेव, ब बैरल और बेयर्स, ब ब ब की साउंड है, तो इसमें क्या है, एलिट्रेशन है। एलिट्रेशन मतलब अनुप्रास अलंकार, एलिट्रेशन डिवाइस का इसमें यूज किया गया है। इस प्रकार से हमने देखा कि इसमें डिवाइसेस का यूज किया गया है और एक प्रकार से व्यंग्य भी किया है, किसके ऊपर, कस्टर्ड के ऊपर। आइए अब हम आगे की ओर देखते हैं कि नेक्स्ट स्टैंजा में क्या बताया गया है। आइए अब देखते हैं आगे अचानक इस कहानी में क्या मोड़ आता है जो हमें पोएम में बताया गया है। Suddenly suddenly they heard a nasty sound. Nasty होता है अनप्लीजेंट, जो आपको अच्छी ना लगे, असुखद। And Mustard growled and they all looked around. Meow cried Ink and oh cried Belinda, for there was a pirate climbing in the window. कहते हैं कि अचानक, अचानक क्या हुआ, they heard a nasty sound, उनको एक अनप्लीजेंट साउंड सुनाई दी, उनको कोई आवाज सुनाई दी, और वो आवाज कैसी थी, अनप्लीजेंट थी, उनको अच्छी नहीं लगी थी। एंड मस्टर्ड ग्रॉल्ड, और जो मस्टर्ड जो डॉग था, डॉग की आदत क्या होती है, जैसे कोई आवाज़ सुनाई देगी एकदम से बार्किंग करना शुरू कर देंगे। तो वो ग्रॉल्ड, गुर्राया, ही स्टार्टेड बार्किंग, उसने बार्किंग करना शुरू कर दिया, गुर्राना शुरू कर दिया। And they all looked around, और उन सबने अपने चारों तरफ देखा कि क्या हो गया है, कहाँ से आवाज आई, सब चौकन्ने हो गए। मियाँ क्राइड इंक, इंक ने अपनी साउंड, जैसे जो इंक है लिटिल ब्लैक किटन है, उसने अपनी आवाज़ निकाली, मियाओ की आवाज़ निकालती है बिल्ली, वो निकाली। एंड ओ क्राइड बिलिंडा, और बिलिंडा ने देख करके कहा ओ क्या हो गया है।
For there was a pirate. उन्होंने क्या देखा? वहां पर एक पायरेट था। पायरेट एक लुटेरा। वैसे तो पायरेट जो पानी के शिप होते हैं, समुद्र के में के बीच में चलने वाले शिप जहाज होते हैं, उनको लूटते हैं, समुद्री डाकुओं को बोलते हैं पायरेट। तो यहाँ पर एक पायरेट आ गया था, एक लुटेरा आ गया था, climbing in the window. Window means window, जो विंडो पे चढ़ करके अंदर एंटर हो गया था। और जैसे ही वह एंटर होता है, नीचे की ओर कूदता है, तो उनको वो साउंड, साउंड सुनाई देती है। और उसको देख करके मस्टर्ड ने क्या किया, ग्रॉल्ड, उसने गुर्राना शुरू कर दिया। और क्राइड इंक, इंक ने क्या, क्या चिल्लाई वो, इंक ने क्या कहा, मियाओ। और बिलिंडा भी एकदम से हैरान हो गई। मतलब अब उनके घर में एक पायरेट आ गया, एक लुटेरा आ गया। अब उस पायरेट का फिजिकल अपीयरेंस बताया है और उसके पास क्या है यह बताया है। Pistol in his left hand. Pistol, pistol क्या होती है, हैंड गन होती है, हाथ में पकड़ के जिसको चलाते हैं पिस्टल। रिवॉल्वर भी होती है, लेकिन पिस्टल, रिवॉल्वर, गन सब अलग-अलग टाइप है। तो उसके लेफ्ट हैंड में क्या था, पिस्टल थी। Pistol in his right, right hand में भी पिस्टल थी, यानी कि राइट और लेफ्ट दोनों हाथों में उसके पिस्टल थी। And he held in his teeth a cutlass bright. Cutlass क्या होती है, एक स्वॉर्ड, एक तलवार। और तलवार कैसी, जो मुड़ी हुई हो, जो कर्व हो। जैसे आपने कर्व्ड मून देखा होगा, हाफ मून देखा होगा आपने, ऐसे कर्व्ड। तो जो कटलास है वो ब्राइट थी, चमक रही थी। और ये एक छोटी सी स्वॉर्ड होती है जिसको आप कटार कह सकते हैं कि उसके हाथ में क्या थी, एक कटार, सॉरी उसके दांतों में, उसने अपने मुंह में, अपने मुंह में दांतों के बीच में क्या रखी हुई थी, एक कटार रखी हुई थी, एक कटलास रखी हुई थी जो बहुत चमक रही थी। यानी कि राइट हैंड में पिस्टल, लेफ्ट हैंड में पिस्टल और मुंह में दांतों के बीच में क्या थी, एक कटार उसने पकड़ी हुई थी। His beard was black, दाढ़ी उसकी काली थी। वन लेग वॉज वुड, और जो उसकी एक टांग थी वो वुड की थी, लकड़ी की थी, यानी कि उसकी एक टांग टूट गई होगी, उसने लकड़ी की वह टांग लगवा ली होगी। तो पायरेट की एक टांग वुड की थी, लकड़ी की थी। It was clear, और बिल्कुल स्पष्ट था, that the pirate meant no good. Pirate meant no good, no good अच्छा नहीं होने वाला था कुछ भी। भाई जो व्यक्ति हाथों में पिस्टल लेकर के, मुंह में कटार लेकर के आ रहा है, क्या उसके इरादे अच्छे हैं? It was clear that the intention of that pirate was not good, तो उसका इरादा अच्छा नहीं था। बिलिंडा वॉज पेल्ड, पेल्ड पीला पड़ जाना।
Belinda तो पीली पड़ गई, मतलब डर गई, टेरिफाइड। पेल्ड मतलब कि वह डर गई। She was terrified and she cried help help. और जब कोई डर जाता है तो क्या कहता है? हेल्प की डिमांड करता है, तो वह चिल्लाने लगी हेल्प हेल्प। अब हेल्प कौन करेगा देखिए, but Mustard fled with a terrified yelp. Yelp होता है शार्प क्राई, हल्की सी चीख। जब डॉग है ना, डॉग जब डरता है और उसको मार पड़ती है तो हल्की सी चीख मार के वो निकल जाता है। तो fled with a terrified yelp, तो वो एक डरावनी सी चीख मार करके वहां से फ्लेड विद, वहां से खिसक लिया। मस्टर्ड तो वहां से गया, जब इसने कहा ना हेल्प हेल्प, मस्टर्ड तो वहां से एकदम से सरक गया। Ink trickled down, trickled down का मतलब होता है बहुत स्लोली खिसकना, बहुत धीरे से सरक जाना। Ink trickled down to the bottom of the household, जो घर की चीजें हैं उनके नीचे इंक कौन है? माउस है ग्रे कलर का, वो घर की जो चीजें थी उनके नीचे धीरे से सरक लिया, यानी कि इंक भी चला गया, मस्टर्ड भी चला गया। And little mouse Blink strategically mouse hold, sorry यहाँ पर इंक जो है वो, अ, ब्लैक किटन है, तो जो ब्लैक किटन है वो घर के चीजों के नीचे छिप गया, और जो माउस है ग्रे कलर का जिसका नाम ब्लिंक है वो स्ट्रेटेजिकली मतलब प्लानिंग के साथ उसने योजना बना ली कि मैं भी क्या करूं, और वो कहाँ, माउस होल्ड। माउस होल्ड क्या होता है? होल मेड फॉर माउस, एक ऐसा होल, एक ऐसा छिद्र जिसमें चूहे रहते हैं। तो माउस भी कहाँ खिसक लिया, वो भी माउस होल्ड में चला गया। तो बिलिंडा ने जैसे ही हेल्प के लिए चिल्लाया, मस्टर्ड वहां से, अ, चला गया एक शार्प क्राई के साथ, छोटी सी शॉर्ट क्राई के साथ, और इंक जो ब्लैक किटन है वो घर के चीज़ों के नीचे जाकर के छिप गया, और जो माउस है वो भी अपनी प्लानिंग के साथ अपने होल में जाकर के छिप गया। इस प्रकार से इंक, ब्लिंक और मस्टर्ड तीनों ही वहां से चले गए। तो अब देखिए बिलिंडा की हेल्प सुन करके कौन आता है, कौन इसे बचाता है। बिलिंडा के घर में पायरेट आ गया, मस्टर्ड वहां से भाग गया, इंक घर की चीज़ों के नीचे जाकर के छिप गया, और ब्लिंक अपने माउस होल में जाकर के छिप गया। तो अब बिलिंडा की हेल्प का जवाब कौन देगा? बिलिंडा जो चिल्ला रही थी हेल्प हेल्प पायरेट को देख करके, अब उसका जवाब कौन देगा? जिसको वो कवर्ड कहते थे, कायर कहते थे। कौन? CUSTARD THE DRAGON.
बट अप जंप्ड कस्टर्ड, लेकिन सारे भाग गए, लेकिन कस्टर्ड ने क्या किया, उसने जंप किया, किसके ऊपर? पायरेट के ऊपर। Snorting like an engine, snorting like an engine, जैसे एक इंजन की आवाज होती है, इंजन जब चलता है तो जैसे उसकी आवाज होती है वैसे ही कस्टर्ड ने आवाज की, वह फुफकारना उसने शुरू कर दिया। उसने अपने नोज से, जैसे नोज कैसे माना था, नोज को चिमनी की तरह माना था कि उसकी नोज क्या है, एक चिमनी की तरह है, माउथ क्या है, फायर प्लेस है। तो अपने मुंह से वह जो फुफकारने लगा, उससे बाहर आवाज़ें आने लगी। तो वो कैसी आवाज़ें थी, लाइक एन इंजन, एक इंजन की तरह वह आवाज़ थी, जैसे एक इंजन साउंड करता है। Clashed his tail like irons in a dungeon. Dungeon irons, irons क्या होती है, सलाखें, लोहे की संखल जिसे आप बोल सकते हैं। जैसे डंजन क्या है, एक जेल में कोठरी है, जेल की एक सेल है, और वहां पर कैदियों को आयरन्स में बांध करके रखा जाता है। तो जब वो चलते हैं या इधर-उधर वॉक करते हैं तो उन आयरन से साउंड पैदा होती है। तो जब कस्टर्ड ने स्नॉर्ट किया, फुफकारा इंजन की तरह, तभी उसने एक काम और किया था, अपनी टेल को क्लैश किया था, स्टक किया था, इधर उधर दे करके मारा था गुस्से में, अपनी पूंछ को भी इधर उधर दे करके उसने मारा। और कैसे, like irons in a dungeon, जैसे कि जेल की एक कोठरी में जो चेन्स होती हैं, जो आयरन्स होती हैं, जैसे उनकी आवाज़ आती है, जैसे वो एक दूसरे क्लैश होती हैं, टकराती हैं, वैसे ही उसने अपनी पूंछ को इधर उधर जब मारा तो उसकी पूंछ वैसे ही टकराई। कैसे टकराई, जैसे कि आयरन्स एक सेल में होती हैं। With a clatter and a clank and a jangling squirm. अब स्क्वर्म क्या होता है, ट्विस्ट, मुड़ना। और जब वो इधर उधर चलेगा तो ट्विस्ट होगा, उसने पूंछ को मोड़ना, कभी इधर मोड़ना कभी इधर मोड़ना। और जब उसकी पूंछ, इसकी कस्टर्ड की पूंछ इधर उधर जाकर के क्लैश होएगी, टकराएगी। और टकराएगी कैसे, जैसे आयरन्स टकराती हैं, जैसे लोहे की जो चेन होती है वो टकराती हैं। और चेन भी कहाँ की बताई कि जेल के अंदर जो कोठरी होती है उसमें कैदी होते हैं, उनको चेन्स में बांध के रखा जाता है। जैसे वो चेन्स आपस में टकराती हैं, ठीक उसी प्रकार से उसकी पूंछ टकराई। और टकराने के बाद उसकी पूंछ क्या हुई, ट्विस्ट हुई, मुड़ी।
और मुड़ने के बाद क्या हुआ? साउंड आई। और साउंड कैसी आई? क्लैटरिंग की, क्लैंक की और जैंगलिंग की। ये सब साउंड्स के नाम है। जैंगलिंग साउंड, क्लैंक, खनखनाहट होना, क्लैटर, खड़खड़ाहट होना, जैसे बादल गरजते हैं तो उनकी आवाज़ होती है खड़खड़, तो वैसे, और क्लैंक खनकना, जैसे सिक्के खनकते हैं तो खन खन की आवाज़, खड़खड़ाहट की आवाज़, जैंगलिंग साउंड, नॉइस होना, शोर होना, वैसी आवाज़ आई जब उसने अपनी पूंछ को ट्विस्ट कर करके क्लैश किया, बहुत सारी चीज़ों से आपस में टकराया। तो इस प्रकार से कस्टर्ड ने अपना काम कर दिया कि उसने अपना पूरा प्रयास किया पायरेट को मारने का, पायरेट से बचने का। और फिर आगे क्या हुआ? क्या पायरेट मर गया? क्या परिवार की रक्षा हो पाई? क्या परिवार को डिफेंस किया उसने? He went at the pirate like a robin at a worm. Worm क्या होता है? कीड़ा। कोई भी। और जो रॉबिन क्या है, पूरा नाम है रॉबिन हुड। रॉबिन हुड एक पक्षी है, एक बर्ड है, वह कीड़ों को खाता है और बड़ी शार्प, बड़ी तेजी से, बड़ी फास्ट एकदम से कीड़े पे अटैक करता है। तो जिस प्रकार से रॉबिन हुड पक्षी एक वॉर्म के ऊपर अटैक करता है, ठीक उसी प्रकार से कस्टर्ड ने क्या किया, पायरेट के ऊपर अटैक किया, यानी कि उसके ऊपर झपट्टा, यानी झपट्टा मारना, उसके ऊपर वो झपट पड़ा, उसके ऊपर टूट पड़ा। कैसे? जैसे कि एक रॉबिन वॉर्म के ऊपर टूट पड़ता है। The pirate gaped at Belinda's dragon. अब पायरेट भी तो अलर्ट था, पायरेट के राइट हैंड में पिस्टल, लेफ्ट हैंड में पिस्टल, मुंह में उसके एक छोटी सी कटार, कटलास जो ब्राइट थी, चमक रही थी। तो पायरेट ने क्या किया, गेप्ट किया। गेप्ट का मतलब होता है मुंह खोल करके देखना। उसने देखा ना, हैरान हो गया, उसका मुंह खुला का खुला रह गया और उसने बिलिंडा के उस ड्रैगन के ऊपर जिसका नाम कस्टर्ड था देखा, and gulped some grog from his pocket flagon. Pocket जेब, फ्लैगन, फ्लैगन का मतलब है बोतल, सुराही। सुराही आपने देखी होगी, जो राजा थे पहले वो सुराही में शराब डालते थे और उससे फिर वाइन को पीते थे। तो यहाँ पर फ्लैगन का मतलब है सुराही, कि उसकी पॉकेट में एक सुराही थी और सुराही में क्या था, ग्रोग। ग्रोग मतलब वाइन, शराब। गल्प्ड निगलना, कि उसने क्या किया, बिलिंडा के ड्रैगन की तरफ देखा और कुछ ग्रोग, कुछ वाइन अपनी पॉकेट में जो सुराही थी उसमें से गल्प की, उसमें से निगल ली, यानी कि एक दो घूंट उसने पी ली। ही फायर्ड टू बुलेट्स, और फिर गुस्से में था पायरेट, दो बुलेट फायर करती है।
दो गोलियां चला दी, बट they didn't hit, लेकिन वो गोलियां किसी को हिट नहीं किया, वो गोलियां किसी को नहीं लगी, वो बुलेट्स ने किसी को घायल नहीं किया, इंजर्ड नहीं किया। एंड कस्टर्ड गोबल्ड हिम, गोबल्ड निगल लेना, स्वेलो कर लेना, him every bit, every bit मतलब थोड़ा सा भी उसको छोड़ा नहीं। भाई एक चांस उसको मिला, उसने दो फायर कर दिए, और दूसरा चांस मिलते ही कस्टर्ड ने उसको सारा का सारा, एवरी बिट, सारा का सारा उसको निगल लिया, स्वेलो कर लिया। अब जब उसको निगल गया, इसका मतलब क्या है, पायरेट मर गया। अब जितने भी इंक, ब्लिंक, मस्टर्ड जो छिपे हुए थे, अब वो सारे बाहर निकल आए, और बाहर निकल के क्या करने लगे, Belinda embraced him, Mustard licked him, no one mourned for his pirate victim, Ink and Blink in glee did gyrate around the dragon that ate the pirate. Belinda ने उसको एम्ब्रेस्ड कर लिया, गले लगा लिया। किसको? कस्टर्ड को। खुश हो गई बिलिंडा कि भाई कस्टर्ड ने पायरेट को मार दिया, उसको खुशी से गले लगा दिया। मस्टर्ड जो डॉग था, डॉग क्या करते हैं, लिक करते हैं, चाटते हैं वो अपने मालिक को, उनके हाथों को, उनके मुंह को चाटते हैं। तो मस्टर्ड ने क्या किया, उसको लिक किया। Mustard started licking the Custard. No one mourned, mourned होता है शोक मनाना। अब शोक किसके लिए मनाते? फॉर his pirate victim. उसका शिकार कौन बन गया था, विक्टिम कौन बन गया था कस्टर्ड का? पायरेट। कि भाई कस्टर्ड ने जिस पायरेट को खा लिया था वो उसका क्या हो गया था, शिकार हो गया था। उसके लिए कोई भी, किसी ने भी शोक प्रकट नहीं किया, किसी ने भी दुख व्यक्त नहीं किया। इंक एंड ब्लिंक, और इंक और ब्लिंक, इंक जो किचन था और ब्लिंक जो माउस था, इन ग्ली, ग्ली होता है खुशी, प्रसन्नता। Did gyrate, gyrate मतलब डांस करना, उछल कूद करना। कि इंक और ब्लिंक ने तो खुशी में उछल कूद करनी शुरू कर दी। किसके चारों ओर? Around the dragon that ate the pirate. उस ड्रैगन के चारों ओर इंक और ब्लिंक ने खुशी में उछल कूद करनी, नाचना शुरू कर दिया उस ड्रैगन के चार, चारों ओर जिसने किसको खा लिया था? पायरेट को खा लिया था, पायरेट को समाप्त कर दिया था। आइए इसमें देख लेते हैं कि कुछ पोइटिक डिवाइसेस यूज की हुई हैं। जैसे कि इस लाइन में देखिए, पहली ही लाइन में स्नोटिंग लाइक एन इंजन, तो लाइक आ गया इसमें सिमली, क्योंकि कंपैरिजन है कि उसने कैसे स्नोट किया एक इंजन की तरह। आगे उसने अपनी टेल को कैसे क्लैश किया, लाइक आयरन्स, तो यहाँ पे भी लाइक आ गया। और आपको पता है जहाँ पे लाइक और एज हो वहाँ पे सिमिली का यूज होता है। और एक है यहाँ पर pirate like as a robin, कि he went at the pirate like a robin at the worm, तो यहाँ पे भी लाइक आ गया। तो इस लाइन में इस लाइन में और फ़र्स्ट लाइन में, सेकंड लाइन में और फोर्थ लाइन में क्या है, सिमिली का यूज़ हुआ है। तो पोइट ने इस पूरी ही पोएम में बहुत जगह सिमिली का यूज़ किया है। और यहाँ पर देखिए एंड गर्ल्ड सम ग्रोग, ग ग ग और ग की साउंड है, इसलिए इसमें क्या है, एलिट्रेशन का यूज़ है। एलिट्रेशन अनुप्रास अलंकार का इसमें यहाँ पे यूज़ किया गया है। इस प्रकार से इसमें बहुत सारी डिवाइसेस का यूज़ है। आइए देखते हैं अंत में क्या होता है इस पोएम में, आगे क्या होगा। इससे पहले कि हम पोएम में आगे बढ़ें, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक करना और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। आइए चलते हैं आगे की ओर। कस्टर्ड ने किस प्रकार से पूरे परिवार को बचा लिया, जितने भी पेट्स थे और बेलिंडा थी उनको बचा लिया, और सभी ने उसको प्यार किया, किसी ने उसको गले लगाया, किसी ने उसको लिक किया और कोई उसके चारों तरफ गायरेट यानी कि डांस किया किसी ने। तो इस प्रकार से सब कस्टर्ड की प्रेज कर रहे थे। और ये वही थे इंक, ब्लिंक, मस्टर्ड और बेलिंडा जो कस्टर्ड को कायर कहते थे। लेकिन प्रशंसा करने के बाद फिर उनके अंदर वही बात आ जाती है। और क्या बात आती है? But presently up spoke little dog Mustard. सबसे पहले मस्टर्ड बोलना शुरू करता है। मस्टर्ड जिसने अभी कस्टर्ड को लिक किया था, उसको उसको प्यार किया था, वो क्या बोलता है? I would have been twice as brave if I hadn't been flustered. Flustered मतलब कंफ्यूज। मस्टर्ड कहता है कि I have been twice as brave, कि ये जो कस्टर्ड ने काम किया है ना, इससे डबल, दो गुना ज़्यादा मैं बहादुर हूँ और मैं से दुगनी बहादुरी से काम करता। इफ़ यदि आई हैडंट बीन फ्लस्टर्ड, यदि मैं कंफ्यूज ना हुआ होता, मैं तो कंफ्यूज हो गया था, मुझे समझ नहीं आ रहा था what to do, क्या किया जाए, तो मैं कंफ्यूज हो गया था। अगर मैं कंफ्यूज नहीं होता तो मैं ट्वाइस, दुगना, कस्टर्ड ने जितनी बहादुरी से काम किया उससे डबल बहादुरी से, ब्रेवरी से मैं काम करता। And up spoke Ink, Ink जो किटन है, एंड अप स्पोक ब्लिंक, और ब्लिंक ने भी ऐसा ही कहा। और क्या कहा इंक ब्लिंक ने? We would have been three times as brave we think. क्या कहते हैं कि हम तो ये सोचते हैं तुम तो डबल टाइम इससे बहादुर होते, हम तो ये सोचते हैं कि अगर हम कंफ्यूज ना हुए होते, इंक और ब्लिंक ये बात कह रहे हैं, तो हम इससे तिगुना, थ्री टाइम्स ब्रेव होते। किससे? कस्टर्ड से। तो मस्टर्ड ने कहा कि मैं ट्वाइस दुगना डबल टाइम इससे बहादुर होता। इंक और ब्लिंक कहते हैं कि हम थ्री टाइम्स इससे ज़्यादा बहादुरी से काम करते। बस हम तो क्या हो गए थे, फ्लस्टर्ड हो गए थे, कंफ्यूज हो गए थे। और ऐसा हम सोचते हैं, ये तीनों ये बात कहते हैं। एंड कस्टर्ड सेड, अब कस्टर्ड क्या बोलता है, I quite agree, ठीक है भाई मैं तुमसे सहमत हूँ। मस्टर्ड तुम मेरे से डबल टाइम बहादुर हो, तुम मुझसे थ्री टाइम्स बहादुर हो, तुम ऐसा कर लेते, मैं तुमसे बिल्कुल सहमत हूँ। That everybody is braver than me, कि यहाँ पे जो कोई भी है ना, इंक ब्लिंक मस्टर्ड बिलिंडा, सब मेरे से ज़्यादा बहादुर हैं। Everybody is braver than me, सब मेरे से ज़्यादा बहादुर हैं। ये बात कस्टर्ड एग्री कर लेता है, उसको मान लेता है। क्यों मानता है? क्योंकि वो समझदार है। और इस कहानी में जो ये बताया गया है सब कुछ, इसका एक ही मकसद है कि जो लोग अपनी डींगे हाँकते हैं अपनी बहादुरी की, वो समय पर काम नहीं आते। इंक ब्लिंक और मस्टर्ड ने यही किया है। इस पोएम में जो पूरी एक कहानी के तौर पर आपको बताया गया है, उसमें यही समझाया गया है कि जो लोग बहादुरी की कई बार डेगे हाँकते हैं, वास्तव में वो बहादुर नहीं होते, समय पे भाग जाते हैं, वो परसिवल बन जाते हैं। तो कस्टर्ड कहता है कि ठीक है, मैं तुमसे सहमत हूँ। Belinda still lives in her little white house. ये जो लास्ट के दो स्टेंजा हैं, चार चार लाइन का इसका स्टेंजा है, चार लाइन का एक स्टेंजा, फिर next four lines, next four lines है। तो जो शुरू में फोर एट लाइंस थी वो दोबारा लास्ट में रिपीट कर दी गई हैं। तो ये शायद ऐसी पोएम है जिसमें स्टेंजा को ही रिपीट कर दिया गया है, तो रेपिटेशन डिवाइस का यहाँ पर यूज किया गया है। जो आपको सबसे शुरू में लाइंस मिलती हैं वो यहाँ पर हैं, Belinda still lives in her little white house with her little black kitten and her little grey mouse. कि बिलिंडा अपने वाइट हाउस में रहती है अपने लिटिल ब्लैक किटन और लिटिल ग्रे माउस के साथ, और उनके पास एक and her little yellow dog, एक येलो डॉग है, and her little red wagon, उनके पास क्या है, एक लाल रंग की गाड़ी है, वैगन जिसको बोला है। And her really truly little pet dragon, उसके पास एक पेट ड्रैगन भी है। तो इस प्रकार से जो पहला स्टेंजा है वो जो का तो यहाँ पर दे दिया गया है, उसको आप दोबारा देख सकते हैं। जो आप शुरू में ये स्टेंजा समझाया गया है बड़े अच्छे से, आप उसे वहां से दोबारा देख सकते हैं। Belinda as brave as a barrel full of bears, ये भी आपको बताया है कि बिलिंडा कितनी बहादुर है, as a barrel full of bears, क्योंकि वो बहुत फैट है और फरी उसने क्लॉथ्स पहने हुए हैं बेयर की तरह। जैसे बेयर की जो स्किन होती है वो फरी होती है, ऐसे ही बेलिंडा ने फरी क्लॉथ्स पहने और बहुत ही वो मोटी है, बहुत ही फैट है और उसको इतना बहादुर बताया गया है। And Ink and Blink, Ink जो किटन है, बिल्ली का बच्चा है, और ब्लिंक जो माउस है, chase lions down the stairs, उनको इतना बहादुर बताया गया है कि वो लॉयंस को सीढ़ियों से नीचे उतार करके आए, कितने बहादुर हैं कि वो लॉयंस का भी सामना कर सकें। और आगे Mustard is as brave as a tiger in a cage, ये भी आपको सेकंड स्टैंजा में बता दिया गया है कि जैसे इन अ रेज, जैसे टाइगर रेज में होता है, गुस्से में होता है, उसी प्रकार से मस्टर्ड को बताया गया है कि वो इतना बहादुर बहादुर है और उसका गुस्सा भी ऐसा ही है जैसे टाइगर गुस्से में होता है। But Custard keeps crying for a nice safe cage, लेकिन ये तो कस्टर्ड ही है जो अपने लिए एक पिंजरे की डिमांड करता रहता है, एक सेफ पिंजरे की डिमांड करता है। तो इस प्रकार से हमने ये पोएम की है और इसमें भी हम देखते हैं कि इसमें एज जहाँ पर है या जहाँ पर लाइक है, जैसे एज अ बैरल या Blink Mustard is as brave as a tiger, तो जहाँ पर एज और लाइक का प्रयोग हुआ है वहाँ पर सिमिली का यूज है। अब मैं इसमें आपको बताता हूँ राइम स्कीम क्या है। राइम स्कीम लया, हर स्टेंजा में राइम स्कीम एक ही है शुरू से लेकर आखिर तक। तो मैं एक स्टेंजा की राइम स्कीम आपको बता देता हूँ, बाकी की आप वही राइम स्कीम यूज करेंगे। जैसे यहाँ पर मस्टर्ड फ्लस्टर्ड, तो दोनों सेम वर्ड सेम साउंड है, ए ए। इसके बाद ब्लिंक और थिंक बी बी, तो सब में जो राइम स्कीम मिलेगी आपको ये मिलेगी ए ए बी बी। इस पोयम के हर स्टेंजा की यही राइम स्कीम है। आप लास्ट में देख लीजिए, लास्ट की four lines, bears stairs A A, rage cage B B. आप यहां पर देख लीजिए, agree me A A, house mouse wagon dragon. तो यहां पर क्या है, इसमें पूरी पोयम में एक ही राइम स्कीम है जो है ए ए और बी बी। आई होप आपको पूरी पोएम समझ में आ गई होगी, पोएम का क्या मैसेज है, इस पोएम में जो कहानी बताई गई है उसके माध्यम से हमें क्या समझाने का प्रयास किया गया है। आप वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, रेड बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियोज को नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। Thank you, have a nice time.